सब्सक्राइब कीजिए Mechanic Gyan Channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मैकेनिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों नमस्कार, आपके अपने YouTube channel mechanic Gyan में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हमारे पास में है Komatsu का फोर सिलेंडर इंजन और इसका मॉडल है S double eight four D nine five L E three. दोस्तों अगर आपको इस इंजन का टाइपिट सेट करना नहीं आता तो दोस्तों हम आज की इस वीडियो में एकदम इजी तरीका बताएंगे। टाइपिट सेट करके नहीं दिखा, बट टाइपिट कैसा सेट करते हैं हम उसका तरीका बताएंगे आपको। इस इंजन में इनलाइन पंप लगा हुआ है और इनलाइन पंप के कोई भी इंजन का आप इसी प्रकार से अगर टाइपिट सेट करना नहीं आता तो आप इस मेथड से टाइपिट सेट कर सकते हैं। tappet adjust कैसा करते हैं, स्क्रू को कम ज़्यादा कैसा करते हैं, अगर आपको नहीं आता तो हमने काफ़ी सारे वीडियो अलग-अलग इंजन के अलग-अलग प्रकार से tappet सेट किए हुए हैं। अगर उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, या तो आई बटन को क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और आपको इस इंजन का टाइपिट किस प्रकार से कैसा सेट करते हैं हम वो दिखाते हैं, ठीक है। तो चलिए हम पंप के साइड में चलते हैं और पंप के साइड में चलने के बाद दोस्तों हम धीरे-धीरे हमको इंजन घुमाना है और इंजन घुमाने के बाद में जो फर्स्ट नंबर का सिलेंडर है उसका दो दोनों रॉकर है उसकी tappet एडजस्ट करना है। उसके लिए क्या करना होगा दोस्तों, आप देख सकते हैं ये पंप, पंप का जो प्लेंजर प्लेट का बोल्ट है उसको खोलकर प्लेट को बाहर निकाल लेना है। अब उसके बाद देख सकते हैं ये प्लेंजर, ये प्लेंजर दोस्तों जो नीचे प्लेंजर पूरा नीचे जाना चाहिए और नीचे से ऊपर आना चाहिए। ऊपर आते आते जो पंप का जो बॉडी है और प्लेंजर का बॉडी वो लेवल में आ जाता है, मतलब टॉप में आ जाता है। तो आपका जो पहला सिलेंडर का जो टाइप सेटिंग है आप इजीली कर सकते हैं, ठीक है। देख सकते हैं ये फर्स्ट सिलेंडर का जो टाइपिट एकदम फ्री है, हमने इसका ऑलरेडी टाइपिट सेट कर दिया है। ये तो सिर्फ आपको दिखाने के लिए वीडियो बनाया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों चलिए, तो जैसे ही आप एक नंबर सिलेंडर के रॉकर का tappet सेट कर लेते हैं उसके बाद में आपको धीरे धीरे इंजन घुमाकर तीन नंबर जो पंप का जो तीन नंबर प्लेंजर है उसको टॉप में ले आना है इस प्रकार से, ठीक है। चलिए अब हम तीन नंबर का चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ये दोनों रॉकर एकदम फ्री है और हमने आपको पहले ही बताया कि इसका tappet हमने पहले ही सेट कर दिया है। अब दोस्तों फिर से हम इंजन घुमाते हैं धीरे धीरे और उसके बाद हम लेके आते हैं दोस्तों दो नंबर को। तो देख सकते हैं हम धीरे धीरे इंजन को घुमा रहे हैं, थोड़ा सा हम जूम करते हैं और आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं ये प्लेंजर और ये पंप का बॉडी है, ये इसका लेवल आना चाहिए प्लेंजर, ठीक है। जैसे कि आप देख सक-, देख सकते हैं ये एकदम बिल्कुल एक्यूरेट टॉप में आ चुका है, बॉडी लेवल और प्लेंजर का पिस्टन, ठीक है। अब देख सकते हैं ये दो नंबर, दो नंबर सिलेंडर का जो रॉकर है इसका टाइमिंग आ गया है। आप देख सकते हैं रॉकर को हिलाकर, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें चार नंबर का भी करना है तो चलिए हम चार नंबर का भी जल्दी से ले लेते हैं। और एक चीज़ आपको अभी बताऊंगा मैं कि इसका टाइपिट कितने एम mm पे करना है आपको, ठीक है। तो देख सकते हैं ये चार नंबर का पिस्टन अब नीचे से ऊपर आ रहा है। आपको जब भी आप टाइपिट सेट करो तो जो प्लेंजर है नीचे से ऊपर आना चाहिए, उस समय में आपको पंप की बॉडी लेवल लेना है, ठीक है। इतना ध्यान रखना है आपको, उसके बाद में आपको एकदम बिल्कुल परफेक्ट टाइप फिट मिला सकते हो, ठीक है। तो देख सकते हैं चार नंबर, और ये चार नंबर में भी आपको प्ले दिख रहा होगा। इस इंजन का टाइपिट सेट करना है zero point zero forty M M, आप थर्टी फाइव से फोर्टी एम एम के आसपास रख सकते हो, ठीक है। अब हम उसे अगर थाव में कन्वर्ट करते हैं तो करीब ये होगा पंद्रह एम एम के, सॉरी पंद्रह थाव के आसपास, ठीक है। तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी है दोस्तों तो लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। हम फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।